तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और जैसा कि आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि टेंथ क्लास के उर्दू के बुक में जितना भी चैप्टर है उसके राइटर का नाम याद रखने का ट्रिक बताइए बताइए बताइए, बहुत ज़्यादा आप लोग का कमेंट आ रहा था। तो फाइनली आज के इस वीडियो में मैं लेकर आ गई हूँ टेंथ क्लास के उर्दू के सभी चैप्टर और उसके राइटर का नाम याद रखने का एकदम मज़ेदार और एकदम आसान ट्रिक। इतना आसान और इतना मज़ेदार ये ट्रिक है ना, इतना आउटस्टैंडिंग ट्रिक है कि ऐसा ट्रिक आप लोगों ने ना ही कभी सुना होगा, ना ही कभी देखा होगा और ना ही यूट्यूब पर ऐसा आप लोगों को ट्रिक मिलेगा। पहली बार मेरे द्वारा टेंथ क्लास के उर्दू सब्जेक्ट का चैप्टर और राइटर का नाम याद रखने का ट्रिक बताया जा रहा है इस चैनल के माध्यम से, Gyapan academy के प्लेटफॉर्म से पहली बार मेरे द्वारा ऐसा ट्रिक बताया जा रहा है। तो ट्रिक तो एकदम ज़बरदस्त है और एकदम आसान है। ज़्यादा देखिए, ये एक ट्रिक कहानी है और देख सकते हैं बोर्ड पर लिखा हुआ है, ज़्यादा लंबा कहानी भी नहीं है, ढाई लाइन का कहानी है। अगर आप इसको कॉपी पर लिखेंगे तो तीन लाइन का हो सकता है, लेकिन इस तीन लाइन के कहानी को याद करके आप ऑल चैप्टर और उसके राइटर का नाम बता सकते हैं एकदम आसानी से। और याद रहे ये जो ट्रिक है ये हिस्से नस्र का है। देखिए टेंथ क्लास का जो उर्दू का बुक है, दरख्शा का बुक, उसमें चैप्टर को दो हिस्सों में बांट दिया गया है, एक हिस्सा है नस्र और एक हिस्सा है शायरी। तो हिस्से नस्र में जितने भी चैप्टर है ना, उन सभी चैप्टर और उनके राइटर का नाम याद रखने का ये ट्रिक है। ओनली हिस्से नस्र। हिस्से नस्र को कहा जाता है इंग्लिश में प्रोज सेक्शन और हिंदी में गदखंड। तो गदखंड का ये ट्रिक है, याद रखिएगा। और जो हिस्सा शायरी है, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है पोएट्री सेक्शन, तो पोएट्री सेक्शन में जितने भी चैप्टर है ना, उनके भी राइटर का नाम याद रखने का ट्रिक बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले हिस्सा नस्र का समझ लीजिए। हिस्सा नस्र का ये ट्रिक मैं बता दूंगी, समझ लेने के बाद इसको याद कर लीजिएगा, फिर मैं बोर्ड मिटाऊंगी और हिस्सा शायरी के जितने भी चैप्टर हैं, हिस्सा शायरी में जितने भी चैप्टर हैं उनके भी राइटर का नाम याद रखने का ट्रिक बताऊंगी। धैर्य रखिए, सारा मतलब ऑल चैप्टर और राइटर का नाम याद रखने का ट्रिक आज आप लोगों को पता चल जाएगा और चैप्टर और राइटर का नाम याद करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ट्रिक से ही आप लोग बता देंगे। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। ये जो ट्रिक है हिस्सा नस्र का, इस कह, इस ट्रिक को, इस कहानी को मैं आप लोग को सबसे पहले पढ़कर बताती हूँ। देखिए लिखा हुआ है कि हम सब भाभी जान को अजीमाबाद में मिले, रया सर पर चढ़ा और कटी हुई शाख सा हो गया जहाँ। ड्रामा का लुत्फ उठाकर गुमी हुई अदब की पहचान के लिए हमने गालिब और डिप्टी कलेक्टर से गुफ्तगू किया और शहबाज की बेटी सुगरा के हाथ का मेहंदी मकबूल हुआ। बस इतना ही तो है, ढाई लाइन का ये कहानी है, बस इतना याद कर लीजिए और हिस्से नस्र में जितना भी चैप्टर है उसके राइटर का नाम आप आसानी से बता सकते हैं। अब चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ कि इस कहानी में कहाँ कहाँ चैप्टर और राइटर का नाम छुपा हुआ है। देखिए जितना भी मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, वो सभी चैप्टर और राइटर का नाम है। स्टार्टिंग में लिखा हुआ है हम सब, तो हम से याद रखिएगा चैप्टर का नाम है हमद, हमद खुदाए अज़ोज़ल। तो हम से आप लोग को याद आ जाएगा चैप्टर का नाम हमद खुदाए अज़ोज़ल। और सब से याद रखिएगा शबनम कमाली, यानी कि हमद खुदाए अज़ोज़ल नाम के चैप्टर के राइटर हैं शबनम कमाली। क्लियर।
हम सब भाभी जान को, भाभी जान का नाम का चैप्टर ही है, भाभी जान से आप लोग को याद आ जाएगा कि भाभी जान नाम का तो चैप्टर ही है, ठीक है। तो भाभी जान नाम का कहानी चैप्टर के राइटर कौन हो गए, देखिए आगे लिखा है ना अजीमाबाद, तो अजीमाबाद से याद रखिएगा सोहेल अजीम आबादी, यानी कि भाभी जान नाम के चैप्टर के राइटर हो गए सोहेल अजीम आबादी, ठीक है। हम सब भाभी जान को अजीमाबाद में मिले। रया सर पर चढ़ा, तो रया से याद रखिएगा रया नाम का तो चैप्टर ही है, ठीक है। तो रया नाम के चैप्टर के राइटर कौन हो गए, देखिए लिखा है आगे सर, सर से याद रखिएगा सर सैयद अहमद खां, ठीक है। यानी कि रया नाम के चैप्टर के राइटर हो गए सर सैयद अहमद खां। रया सर पर चढ़ा और कटी हुई शाख सा हो गया जहाँ, कटी हुई शाख नाम का तो चैप्टर ही है, आप लोग को याद ही आ जाएगा, कटी हुई शाख से कटी हुई शाख नाम का चैप्टर है और उसके राइटर कौन है, जहाँ से याद रखिएगा कमर जहाँ। कटी हुई शाख नाम के चैप्टर के राइटर कौन हो गए, कमर जहाँ, ठीक है। तो हम सब भाभी जान को अजीमाबाद में मिले, रया सर पर चढ़ा और कटी हुई शाख सा हो गया जहाँ। यहाँ तक क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, ड्रामा का लुत्फ उठाकर, तो ड्रामा से याद रखिएगा चैप्टर का नाम है उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हसर, याद आ जाएगा ना, बिल्कुल याद आएगा। ड्रामा से याद रखिएगा चैप्टर का नाम क्या है, उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हशर, और इस चैप्टर के राइटर कौन है, तो देखिए आगे लिखा है ना लुत्फ, लुत्फ लुत्फ से याद आ जाएगा आप लोगों को लुत्फुर रहमान, यानी कि उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हशर नाम के चैप्टर के राइटर हो गए लुत्फुर रहमान, लुत्फ से लुत्फुर रहमान, ठीक है। तो ड्रामा का लुत्फ उठाकर गुमी हुई अदब की पहचान, गुमी हुई से याद रखिएगा अब्दुल मुगनी, गुमी हुई से राइटर का नाम, मुसन्निफ का नाम याद आ जाएगा ना, अब्दुल मुगनी। तो गुमी हुई से अब्दुल मुगनी राइटर का नाम हो जा रहा है। और ये किस चैप्टर के राइटर है, किस चैप्टर के मुसन्निफ है, तो देखिए आगे लिखा है ना अदब की पहचान, यही है चैप्टर, चैप्टर का नाम ही है अदब की पहचान, ठीक है। यानी कि अदब की पहचान नाम के चैप्टर के राइटर हो गए अब्दुल मुगनी, ठीक है। गुमी हुई अदब की पहचान के लिए हमने गालिब और डिप्टी कलेक्टर से गुफ्तगू किया, तो हमने से याद रखिएगा हमदानी, हमने से क्या याद रखेंगे आप लोग, हमदानी और गालिब तो लिखा हुआ है, यानी कि मिर्ज़ा गालिब जो है ना वो सैयद शाह करामत हुसैन करामत हमदानी के नाम ख़त लिखे थे, यानी कि चैप्टर का नाम है सैयद शाह करामत हुसैन करामत हमदानी के नाम, ठीक है। और उसके राइटर हो गए मिर्ज़ा गालिब, यानी कि मिर्ज़ा गालिब जो है ना हम हमदानी, यानी कि सैयद शाह करामत हुसैन करामत हमदानी पूरा नाम है ये, तो उनके नाम ये ख़त लिखे थे मिर्ज़ा गालिब, और उसी ख़त को आप लोगों को बुक में पढ़ना है, आप लोगों के बुक में दे दिया गया है। तो चैप्टर का नाम है सैयद शाह करामत हुसैन करामत हमदानी के नाम, तो हमने से आप लोगों को याद आ जाएगा हमदानी, यानी कि हमदानी के नाम ख़त लिखा गया है, और लिखने वाले कौन है, तो आगे लिखा है गालिब, यानी कि गालिब ने हमदानी के नाम ख़त लिखा है, हमने से हमदानी याद आ जाना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। और डिप्टी कलेक्टर से गुफ्तगू किया, डिप्टी कलेक्टर से याद रखिएगा डिप्टी नज़ीर अहमद, राइटर है, लेखक है। डिप्टी कलेक्टर से लेखक का नाम याद आ जाएगा कि लेखक का नाम क्या है, मुसन्निफ़ का, डिप्टी नज़ीर अहमद। कौन से चैप्टर के ये राइटर है, तो आगे देखिए लिखा हुआ है ना गुफ्तगू, गुफ्तगू से याद रखना है, चैप्टर का नाम है फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू। फहमीदा और उसकी मंझली बेटी रहती है हमीदा, उन दोनों के बीच गुफ्तगू होती है, कन्वर्सेशन होता है। तो गुफ्तगू से याद आ जाएगा कि फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू नाम का चैप्टर है और उसके राइटर डिप्टी कलेक्टर यानी कि डिप्टी नज़ीर अहमद। यहाँ तक समझ में आ गया कि ड्रामा का लुत्फ उठाकर गुमी हुई अदब की पहचान के लिए हमने गालिब और डिप्टी कलेक्टर से गुफ्तगू किया। और शहबाज की बेटी सुगरा, तो यहाँ पर समझिए शहबाज से आप लोग को याद रखना है राइटर का नाम है अब्दुल गफूर शहबाज। तो शहबाज से अब्दुल गफूर शहबाज याद आ जाएगा राइटर का नाम। और कौन से चैप्टर के राइटर है, तो आगे लिखा है ना बेटी सोगरा, तो बेटी सोगरा से याद रखना है चैप्टर का नाम है अपनी बेटी सोगरा के नाम। यानी कि अब्दुल गफूर शहबाज जो है ना वो अपनी बेटी जिन जिसका नाम रहता है सोगरा, सोगरा के लिए ख़त लिखे रहते हैं, ठीक है, जिसका जिस चैप्टर का नाम रख दिया गया है अपनी बेटी सोगरा का नाम, यानी कि अपनी बेटी सोगरा के लिए ख़त लिखे रहते हैं कौन, अब्दुल गफूर शहबाज, ठीक है। तो शहबाज हो गए राइटर और चैप्टर का नाम हो गया अपनी बेटी सोगरा के नाम। तो लिखा है और शहबाज की बेटी सोगरा के हाथ का मेहंदी मकबूल हुआ। मेहंदी से याद रखना है राइटर का नाम है मेहदी अफादी, ठीक है। लेखक का क्या नाम है, मेहदी अफादी। और कौन से चैप्टर के ये लेखक है, तो देखिए आगे लिखा है मकबूल, यानी कि मकबूल अहमद समदानी के नाम मेहदी अफादी जो है ना वो ख़त लिखे रहते हैं और इसीलिए चैप्टर का नाम, उस ख़त का नाम रख दिया गया है मौलवी सैयद मकबूल अहमद समदानी के नाम। तो मकबूल से आप लोग को याद आ जाएगा कि मकबूल अहमद समदानी के लिए ख़त लिखा गया था और लिखने वाले कौन है, मेहदी अफादी, यानी कि राइटर हो गए मेहदी अफादी और चैप्टर का नाम हो गया सैयद मकबूल अहमद समदानी के नाम। बस बात ख़त्म। यही तो है आपका ये कहानी, यहीं पर आकर कहानी ख़त्म हो जाता है और यही है आप लोगों का ट्रिक। देखिए कितना छोटा है, ढाई लाइन का है और आसानी से आप लोग याद कर सकते हैं। I think आप लोगों को ये समझ में आया होगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि अच्छा लगा कि नहीं। तो ये सिर्फ हिस्सा नस्र का था। अब मैं बोर्ड मिटाऊंगी और हिस्सा शायरी का जो ट्रिक तैयार की हूँ मैं उसको आप लोग को बताती हूँ। यहाँ तक अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए हम लोग आगे समझते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हिस्सा शायरी में जितने भी चैप्टर हैं उनके राइटर का नाम याद रखने का ट्रिक मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिख दी हूँ और ये भी शायरी के अंदाज में ही तैयार की हूँ मैं ट्रिक। आप बोल सकते हैं ये एक कविता है, कविता के अंदाज में या फिर शायरी के अंदाज में। बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है। सबसे पहले तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आप लोग को पढ़कर बताती हूँ। I hope आप लोग स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। चलिए, ये जो आप बोल सकते हैं ट्रिक है ये शायरी के अंदाज में है, तो चलिए इस शायरी को पढ़कर हम लोग देखते हैं। देखिए लिखा है, कुदरत का ज़बरदस्त मंजर देखो इंडिया आज़ाद हो गया। कुदरत का ज़बरदस्त मंजर देखो इंडिया आज़ाद हो गया। नौजवानों की शादी में बिजली के खंभे को पकड़ बहुत आसान नींद लिया। लोग डिनर के लिए शायद खड़ा हुए पर मौत के मुंह में मिर्ज़ा गालिब गए। इश्क की शौक थी गुलजार को दया आ गई, जब लहरें उठी इस्लाम के शहरों की तरफ तो इश्क गुलाम बनाई दोहे को पूरी तरह। ये था आप लोगों का शायरी या फिर आप बोल सकते हैं कविता, कविता के अंदाज में ये ट्रिक। एक बार फिर से मैं पढ़ दूँ, एक बार फिर से पढ़ दे रही हूँ। कुदरत का ज़बरदस्त मंजर देखो इंडिया आज़ाद हो गया। नौजवानों की शादी में बिजली के खंभे को पकड़ बहुत आसान नींद लिया। लोग डिनर के लिए शायद खड़ा हुए पर मौत के मुंह में मिर्ज़ा गालिब गए। इश्क की शौक थी गुलजार को दया आ गई, जब लहरें उठी इस्लाम के शहरों की तरफ तो इश्क गुलाम बनाई दोहे को पूरी तरह। देखिए कितना ज़बरदस्त ये कविता है। बस इस कविता को याद कर लीजिए, चैप्टर और राइटर का नाम आप लोग आसानी से बता सकते हैं यूँ चुटकियों में। अब चलिए मैं आप लोग को बताती हूँ कि इस कविता में कहाँ चैप्टर और राइटर का नाम छुपा हुआ है। देखिए जितना भी ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ वो सारा चैप्टर और राइटर का ही नाम है। तो देखिए स्टार्टिंग में ही ब्लैक कलर के मार्कर से लिखा हुआ है कुदरत, यानी कि कुदरत से याद रखना है आप लोगों को। चैप्टर का नाम है मनाजिर कुदरत, जो कि नज़्म यानी कि कविता है। तो मनाजिर कुदरत नाम का चैप्टर हो गया, कुदरत से याद आ जाएगा आप लोगों को। और इस चैप्टर के राइटर कौन हो गए, तो देखिए ज़बरदस्त से याद रखना है, राइटर का नाम चकबस्त। ज़बरदस्त से चकबस्त नाम के राइटर यानी कि मुसन्निफ़ हो गए, यानी कि मनाजिर कुदरत नाम के चैप्टर के राइटर कौन हो गए? चकबस्त। मनाजिर कुदरत भी आप लोग बोल सकते हैं और मनाजिर फितरत भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो कुदरत का ज़बरदस्त मंजर देखो, और देखिए यहाँ पर मंजर से भी आप लोग याद कर सकते हैं चैप्टर का नाम मनाजिर कुदरत। अगर आप लोग को कुदरत से याद आ जाता है चैप्टर का नाम तो भी ठीक है, और मंजर से याद आ जाता है चैप्टर का नाम तो भी ठीक है, क्योंकि कुदरत से भी याद आ सकता है मनाजिर कुदरत और मंजर से भी याद आ सकता है मनाजिर कुदरत। जो दोनों में से किसी से भी आप लोग को याद आ जाए, बस चैप्टर का नाम याद आ जाना चाहिए, ठीक है। तो मनाजिर कुदरत नाम के चैप्टर के राइटर चकबस्त हो गए, ज़बरदस्त से चकबस्त। और उसके बाद से आगे लिखा है इंडिया आज़ाद हो गया। इंडिया से याद रखना है चैप्टर का नाम है इंडिया गेट, याद आ जाएगा ना, तो सिंपल है। इंडिया से इंडिया गेट नाम का चैप्टर यानी कि नज्म कविता है, और इस चैप्टर के राइटर हो गए आज़ाद से याद रखना है जगन्नाथ आज़ाद। तो इंडिया गेट नाम के चैप्टर के राइटर हो गए जगन्नाथ आज़ाद। तो कुदरत का ज़बरदस्त मंजर देखो, इंडिया आज़ाद हो गया। नौजवानों की शादी में, तो नौजवानों से याद रखना है आप लोगों को चैप्टर का नाम है हम नौजवां हैं। हम नौजवां हैं नाम का जो चैप्टर है, नज्म यानी कि कविता, इसके राइटर है शाह, शादी से याद रखना है शाहदी यानी कि परवेज़ शाहदी। हम नौजवां हैं नाम के चैप्टर के राइटर कौन हो गए? परवेज शाहदी। शादी से शाहदी, ठीक है, याद आ जाना चाहिए आप लोगों को। आगे बढ़ते हैं, नौजवानों की शादी में बिजली के खंभे को पकड़ बहुत आसान नींद लिया। तो बिजली का खंभा नाम का तो चैप्टर ही है, बिजली के खंभे से याद आ जाएगा कि बिजली का खंभा नाम का चैप्टर है। और एक और चैप्टर है नज्म बहुत आसान थी पहले, तो बहुत आसान से याद आना चाहिए, याद आ जाना चाहिए आप लोगों को कि चैप्टर का नाम है नज्म बहुत आसान थी पहले। तो बिजली का खंभा और नज्म बहुत आसान थी पहले, ये जो दोनों चैप्टर है ना, इसके राइटर हैं निदा फाजली। नींद से निदा फाजली। तो बिजली के बिजली का खंबा और नज़्म बहुत आसान थी पहले, इन दोनों चैप्टर के, इन दोनों कविता के राइटर कौन है? नींद से निदा फाजली, ठीक है। लोग डिनर के लिए शायद खड़ा हुए, तो डिनर से याद रखना है चैप्टर का नाम है खड़ा डिनर नाम का कविता यानी कि नज़्म है, ठीक है। तो खड़ा डिनर नाम का जो चैप्टर है इसके राइटर हैं शायद से याद रखना है सैयद मोहम्मद जाफरी, शायद से सैयद मोहम्मद जाफरी, ठीक है। पर मौत के मुंह में मिर्ज़ा गालिब गए, तो मौत से याद रखना है चैप्टर का नाम है आरिफ की मौत पर। तो आरिफ की मौत पर नाम के चैप्टर के राइटर हैं मिर्ज़ा गालिब, जो कि मरसिया लिखे हैं। जब आरिफ की मौत हो गई थी तो तो मिर्ज़ा गालिब लिखे थे, तो राइटर हो गए मिर्ज़ा गालिब। आगे बढ़ते हैं, इश्क की शौक थी गुलजार को दया आ गई। इश्क से याद रखना है ज़हर इश्क नाम का चैप्टर है, ठीक है। तो ज़हर इश्क नाम के चैप्टर के राइटर कौन है? आगे लिखा है ना शौक, शौक से शौक लखनवी, राइटर कौन हो गए? शौक लखनवी। तो ज़हर इश्क नाम के चैप्टर के राइटर लेखक हैं शौक लखनवी। इश्क की शौक थी गुलजार को दया आ गई, गुलजार से चैप्टर का नाम हो जाएगा गुलजार नसीम। गुलजार से नॉर्मली आप लोग को याद आ जाएगा कि गुलजार से चैप्टर का नाम क्या है, गुलजार नसीम। तो गुलजार नसीम नाम के चैप्टर के राइटर हो गए दया से दया शंकर नसीम। गुलजार नसीम नाम के चैप्टर के राइटर दया शंकर नसीम, तो दया से दया शंकर नसीम चैप्टर के राइटर का नाम है, ठीक है। जब लहरें उठी इस्लाम के शहरों के तरफ, तो देखिए लहरें उठी से आप लोग को याद आ रहा होगा चैप्टर का नाम क्या है, जमुना की लहरें उठती हैं। जी हाँ, तो लहरें उठी से आप लोग को याद आ जाएगा कि चैप्टर का नाम है जमुना की लहरें उठती हैं। और इस चैप्टर के राइटर कौन है, तो देखिए यहाँ पर लिखा है ना इस्लाम। इस्लाम से याद रखना है सलाम मछली शहरी, जो कि राइटर है, लेखक है। जब लहरें उठी इस्लाम के शहरों की तरफ तो इश्क गुलाम बनाई दोहे को पूरी तरह। तो इश्क से याद रखना है चैप्टर का नाम जज्बा इश्क। यहाँ पर था इश्क की शौक थी, तो इश्क से हो जा रहा था ज़हर इश्क और उसके राइटर हो जा रहे थे शौक लखनवी। लेकिन यहाँ पर है इश्क गुलाम, तो इश्क गुलाम बनाई, तो इश्क से याद रखना है जज्बा इश्क और गुलाम से याद रखना है राइटर का नाम है गुलाम हमदानी मसफ़ी। यानी कि जज्बा इश्क नाम के चैप्टर के राइटर लेखक कौन है, गुलाम हमदानी मसफ़ी। ठीक है, तो इश्क गुलाम बनाई दोहे को पूरी तरह, दोहे से याद रखना है, दोहे नाम का तो चैप्टर ही है। ठीक है, तो दोहे नाम के चैप्टर के राइटर कौन है, पूरी से याद रखना है गोरखपुरी, यानी कि ज़फ़र गोरखपुरी। दोहे नाम के चैप्टर के राइटर कौन है, ज़फ़र गोरखपुरी। ठीक है, यहीं पर हो जाता है आप लोग का कविता कंप्लीट। देखिए कितना आसान है और ज़्यादा लंबा भी नहीं है कविता, इतना छोटा है, इसको याद कर लीजिए। सोचिए इतना छोटा कविता को याद करके आप जितना भी हिस्सा शायरी में चैप्टर है ना, उन सभी चैप्टर और उनके राइटर का नाम बता सकते हैं। तो कितना आसान है, बस यहाँ से लेकर यहाँ तक, ज़्यादा लंबा भी नहीं है। एक बार फिर से मैं पढ़ दे रही हूँ। कुदरत का ज़बरदस्त मंजर देखो, इंडिया आज़ाद हो गया, नौजवानों की शादी में बिजली के खंभे को पकड़ बहुत आसान नींद लिया, लोग डिनर के लिए शायद खड़ा हुए पर मौत के मुंह में मिर्ज़ा गालिब गए। इश्क की शौक थी गुलजार को दया आ गई, जब लहरें उठी इस्लाम के शहरों की तरफ तो इश्क गुलाम बनाई दोहे को पूरी तरह। बस इसको याद कर लीजिए और चैप्टर और राइटर का नाम याद रखने का झंझट ही ख़त्म कर दीजिए, टेंशन ही आउट कर दीजिए अपने माइंड से, आप लोग आसानी से बता सकते हैं। तो I hope दोनों ट्रिक आप लोग को बहुत ही अच्छा लगा होगा। कमेंट में ज़रूर लिखकर बताइएगा कि कैसा लगा आप लोग को ये ट्रिक, समझ में आया है कि नहीं। जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई समझ में आया है कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ हमें समझ में आया है और हमें ये ट्रिक एकदम ज़बरदस्त लगा है। कमेंट में ज़रूर लिख कर बताएं, इस तरह हमें पता चलेगा कि आप लोग को समझ में आया कि नहीं और कैसा लगा आप लोगों को ट्रिक। ठीक है, अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो फटाफट शेयर कर दे, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दे और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। उसके बाद से अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबा लीजिएगा, उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।